खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकान दबाए और हमारे आर्नाइन टीवी को सब्सक्राइब करें चलिए अब ताजा सिच्वेशन क्या है? क्या कुछ चल रहा है यूपी में? ये जानेंगे न्यूस रूम में मेरे सही होगी जबार खान वहां मौचूद है जबार आपसे ये जानना चाहेंगे दरसल आज यूपी में क्या चल रहा है? बेहद संजीदा दिन इसे माना जा रहा है क्योंकि इससे पहले पिछले हफ़ते का शुक्रवार का दिन हम देख चुके हैं सकती विदियां वहां परवान चड़ीती ये बताईी के इंटरनेट कौन कौन से जलू में बंद है? सुरक्षया विवस्ता के क्या इंतिजाम है? ओवर डू यू जबार जिया कुल्दीप पिछले जुम्हे से सबख सीकते हुए इस बार सरकार पुलिस पुशासर ने बहुत ही सतरता बड़ती है और आज भी हमने जो यहां पर पीछे लिखा है कि आज जुम्ह है दरसल एक उम्मीद के साथ में कि जुम्ह की नमाज अदा करने के लिए जब लोग जाएं तो ना सिर्फ नमाज अदा करें बलकि दौाएं भी करें बलकि इस नमाज के जरिये कुछ सोचें समझें कि हिंसा आखर किसी भी रिलिजन किसी भी धर्म के अंदर किसी भी शरीयत ने अजाज़त कभी नहीं दी है तो आज गोरकपूर से लेकर के घाजियाबाद का अलाका हो कश्मिर से लेकर के कन्या कुमारी का अलाका हो या फिर गुहाटी से लेकर के गुजरात तक हर जगा पुलिस की सतरता बरती जारी है मगर उत्रपरदिश में योगी आदितनाथ की सरकार ने पुलिस परशासन ने विशेश तोर पर इस बार इंतजाम किया हैं क्योंकि कुलदीप आपको याद होगा पिछले जुम्हे को हम लोग इसी तरीखे से चर्चा कर रहे थे कि कैसे लोग परदेशन करते करते हिंसक हो ग रहे थे पुलिस वालों के ओपर पत्रा हुआ था गोलिया चलाए गए थी हाला कि इस बीश में अब तक खबरिया याई की पंदरा से जादा लोगों के मौते हो चुकी हैं मगर उन्ही तमाम चीजों को कुलदीप ध्यान में रख करके उन्ही तमाम चीजों के मदे नजर आ से ही लगातार निगाहा बनाए हुई है हमारे साथ में थोड़ी ही दिर में नीरज मिश्रा जुड़ेंगे अभी शेक पांडे जुड़ेंगे और चांद बेबी भी जुड़ेंगे बताएंगे कि आज इस वक्त क्या कुछ तस्विर हैं मगर हम आपको लिए चलते हैं दर् पुलिस का फ्लैक मार्च है शांती बनी रहे अमनो सकून बना रहे बहतर तोर पर लोग जुम्हे की नमाज अदा करके अपने अपने घरों को वापस जाए और अगर किसी को विरुद परदर्शन करना भी है तो सिर्फ और सिर्फ शांती आज देखे तो ये ड्रोन कैमरे ड चांद जिस तरीके से सुबे से शांती देखी जा रही है अभी तक सब कुछ ठीक ठाक चलता जैसे की यूपी में 75 जिले हैं जिनमें से 22 जिलों में इंटरनेट सेवाई बंद कर दी गई है जुम्हा को देखते हुए सुरकसा बढ़ाई गई है एस पी और डिये सडक पर उ जुम्हा की नमाज वहाँ पर हो चुकी है और इस वक्त वहाँ क्या चल रहा है अभी तक तो महल एकदम से सांथ है सब सुरक्षा बरती जा रही है अभी तक सब साफ दिखाए दे रहा है अभी कोई ऐसी परशासन की तरफ से यसी कोई हमें खबर नहीं आ रही कि जहां पर प्रोटेस्ट वागेरा को लेकर ऐसा कुछ अभी दिखाए नहीं जाए हमारे साथा बने आगे भी आपकी तरफ रुख करेंगे तो ये एक इस्तिति जो कि बेहतर इस्तिति हमने दिखाया कि किस तरीके से उत्तरपरदेश का बांदा का इलाका और ये खास तोर पर जो पू सिट्वेशन थी इस्तिति ऐसी थी जिसमें हिंसक जड़पे हुए थी मगर इन तमाम चीजों के बेश में पुशासर ने पुलिस ने सरकार ने जो तयारियां की हैं कुल देप वो बहुत जादा बेहतर पिछली बार के मकाबले इस बार देखने को मिलने हैं और यही वज़ से और डीजी पी ओपी सिंग सहाब भी यह कह रहे हैं कि जो महौल है पिछले तीन-चार दिनों से समाने बना हुआ है असर क्या है सकत का सरकार का जो सकत तेवर है वो असर दिखा रहा है या पिर जागरुकता बड़ी है क्योंकि पीस मीटिंग्स का दौर भीच चला है लग इस बार कहीं न कहीं ज्यादा पुलिस बल सतरक है तनात तो पहले भी थी इस बार भी है लेकिन सतरकता ज्यादा बढ़ती जा रही है लेकिन इन तमाम चीजों के बिश में योगी आदितनात का जो एक फरमान के साब किसी को बक्षा नहीं जाएगा उपदरीवों को करके उनकी पॉब्लिक पॉपर्टी जो नुखसान पहुंचाया गया जिसमें जो लोग आरोपी हैं उनकी संपत्तियों को जब्त करके उसकी भरपाई करने की कोशिश की जारी है मगर जैसा कि मैं आपको बता रहा था कुल्दी की घाजियाबाद से लेकर के गोरखपुर त अंदास से कि सब कुछ नॉमल समान इस्तिय है बहतर तरीके से यहां पर यह देखिए यह जो देख रहे हैं आप छोड़ा सा एरिया जहां पर ड्रोन कैमरा यहां पर लगातार गश्ट करता हुआ देख रहा है याने के हर तरफ से जमीन के उपर से और या फिर आसमान के नि गाजियाबाद के अलाका चूंकि देश की राजधानी दिली से बिल्कुल सटा हुआ यह इलाका है इसलिए इन जगोहों पर जादा सतरकता बढ़ती जा रही है हमारे साथ में अभिशेक पांडे अभिशेक गाजियाबाद ने पिछली बार देखने को मिला था कि हिंसा बनाएं लोगों पर इंटरनेट की सेवा यहां भी गाजियाबाद और आसपास के लाकों में बंद है तो गाजियाबाद में इंटरनेट बंद है आज रात दस बज़े तक इंटरनेट बंद रहेगा यह इसी वह से बंद किया गया कि जूमे की नमाज है उसको देखते बात किया है तो देखा जाकर प्रदेश में दस दिसंबर से देखा है आसपास से जो प्रदर्शय नों काफी हद तक ज्यादा बढ़ गया तो लेकिन प्रशाशा ने पूरा पुक्ता इंतिजाम कर रखा है कि इस बास जो प्रदर्शय ने वह बढ़ेना इस आपने कहा दिल सक्त हर जगा और कहीं भी ऐसे हिंसा ना भढ़के फिर से इसके लिए प्रशाशन पुरी तरह कैसे तयार है पिछली बार यह देखने को मिला था कि जुम्हे की नमाज हुई थी जुम्हे की नमाज के बाद में लोग प्रदर्शन कर रहे थे आचानक भीड जो हिंसक हो गई करें ड्रोन से सभी के उपर नज़र रख रहे हैं और खासकर उन लोगों पर नज़र रखी जारी जो लोग गुट में दिख रहे हैं उन लोगों पर खास नज़र रखी जारी कि जो ज्यादातर लोगों एक साथ जारे हैं उन पर नज़र रखी जारी कि कोई उपद्रों न आता है या दूसरे अलाके आते हैं वहांपर इस त्थिय क्या है उसके बाद में हम अपने सायोगी राकेश की तरह बीचलने के कोशिश करेंगे और समझने के कोशिश करेंगे कि आखर आज पूरे देश की अगर बात करें तो पिछले बार जिम्म्ए के नमाज के बात में जो चीजों पर हमारे साथ में उत्रबर्देश का सहारनपूर का बल्ट में बता रहा था रामपूर का अलाका यह जो पूरी अलाके हैं पिछली बार बहुत जादा यहां पर हिंसा भड़की थी हमारे साथ नीरज मिश्रा इस वक्त जोड़े नेरे सबसे पहले तस्वीर सामती वहां पर है सारणपूर में NS वहाँ पिशाहन और फत्सक्र फेल्ट में जब जब ऐसी चीज़ें होती हैं उपसर्डव यहां जदा मस्ता है फुलिस के सतरकता इस बार बार्स शुक्रवार के मुकाबले आपको जढ़ा देखी क्या क्या Wakव और इसलिए बार मिसिंग थी इस बार इन्होंने प्रिकॉशनरी कुछ टेप्स पहले ले लिए जैसे कि इनको पता था कि यहां पर सेफटी वाइस नंकी टीमें कम थी तो उन्होंने चार टीमें बाहर से बुलाई हैं यहां चार पीसे अभी हमारी बात वी थी मैंने आपको बताय जिसे उन्होंने का था पहले भी जुम्हें के बाद जब यहां पर नमाज अदा होने के बाद कुछ दर्वियों ने जो बावाल मचाया था वह बाकियों की जगह से काफी कंपेटिवली काफी कम था मुश्किलें तब हो जाती है जब भीड अपने आगे बच्चों को कर दे थी इस बार ऐसी तो कोई स्थिति नहीं दिद्गी नई अभी वहाँ पर सिच्वेशन पूरी कंट्रोल में है पूरी सिच्वेशन कंट्रोल में है जो आप बात बता रहे हैं यह बिल्कु सही है लगाता हमने कई जगे हमने देखा कि बच्चों को आगे कर दिया गया था मह इसने सतर्फता बढ़ती और लोगों से जो अपीले की उसका असर इस बार बड़े स्थर पर दिख रहे हैं जी बिल्कुल बिल्कुल यह आप बिल्कुल सही कहेंगे जिस तरीके से पिछली बार जो गलतिया हुई थी इस बार उन्होंने ध्यान दिया है प्रिकॉशन इस ब पर चौकी के बगल का इलाका है वहाँ पर इस तरह के शौट देख रहे हैं और यहीं से ही आप देखेंगे अपर करके उपर गया यह पूरे के पूरे शेहर में इसमें चप्पे चपे पर नज़र रखी जा रही है और ऐसी इस्तिती में जैसा कि आप देख रहे हैं कि पु पुछ चल रहा है मगर आपको लिए चलते हैं देश की राजधानी दिली जहां पर इस बार को कहीं जो फिर बारक्त की ओँड़ात हो और ये हलाकि शान्ती की तस्विरे भी आ रहे हैं अमन है फिलहल लोग हाथों में तरंगा लिये हुए हैं जोरबा का अलाका और यहां पर चुके उपदरव मशने की जादा आश्रंका इस बात को ले करके थी क्योंकि पिछली बार जुम्हे की नमाज के वक्त या उसके बाद करती है के लोग इस बार अमन के साथ में सुकून के साथ में यहां देख रहे हाथों में फिलाल तरंगा है और जाहिर तो चोंकि च्वह हाथों में तरंगा हो तो allowed ti और पिछले जुम्हे के नमाज के बाद में जिस तरीके से यहां पर हिंसा हुई थी उसी से सबक लेते हुए कहीं ने कहीं इस बार उसे बहतर करने की कोशिकी की जल्दी से संशेप में समझना चाहेंगे राकेश राकेश पूरे देश इस्तर की अगर बात करें जो इस तिती पिछली बार या पिछले बारा दिनों में देखने को मिली है इस बार काफी बैहतर दिख रहा है देखे setting government ने इस बार अब पिछले जुंह था उसमें इसमें फर्क है कि government के अपने सारे जो जो बोलते हैं के पूरी चाहक चापन परबंद किये हुए है पूरी तरह से वो य जिन जिन भी इलाकों में या दिल्ली ओ जिन भी इलाकों में गौर्मन को यह संदिय था कि यहां पर इस तर्फक करें कुछ तुम बार महराश्ट्रा गुज्रात या दुशर जगों पर ऐसी हिंसा नहीं दिल्ली और यूपी में खास तोर पर ज़ादा विशेत ध्यान दिया प्रफार ने बिल्कुल 4-4 बंदोबस्त किये हुए हैं और आज जुम्मा है जुम्मा पर संदिस यह जाना चाहिए कि अमन देश में होना चाहिए बहुत अच्छी लाइन और बहुत अच्छी बात आपने कहीं कि जुम्मा की नमास के बात में जाहिए तोर पर एक असर की उम्मीद्य करते हैं कि लोग अमन और शांती को बना रखें कुल मिला जुला करके हमने दर्शकों को जैसा कि जखाया कि यह सिती है लेकिन बहुत बेहतर है पिछली बार के मुखाबले जब बार थोड़ा सा डिसकस कर लेते हैं एक सवाल और जहर में उठ रहा हा था दरसल मुस्लिम अबादी जाहिर तोर पर उत्तर परदेश में सबसे ज्यादा है लेकिन उससे सटे राज्यों में बिहार की बात कर ली जाए पशिम बंगाल की बात कर ली जाए इसके अलावा राजेस्तान की बात कर ली जाए और हर्याना से लेकर नीचे मध्य परदेश करनाटा की बात कर ली जाए लेकिन वहाँ पर इस तरीकी की हिंसा गतीविदिया नजर नहीं आई और पूरे देश में आज भी कोई प्रदेश है हाईलाइटेड इस वज़े को लेकर कि आज का दिन संजीद है तो वो महज उत्तर प्रदेश वज़े क्या है जे कुलदीप इससे पहले मैं ये बताओं कि दरसल जब पिछली बार हिंसा की शुरुआत हुई उसके बाद में सरकार की तरफ से भी सकारात्मक कदम उठाने शुरू के गया गयाने के लोगों को समझाने का तरीखा निकाला गया एक संबाद की इस्तिथी बनाने की कोशिश की गई यहां तक कि यह कहा गया प्रदा मंतरी नरेंद मोदी ने खुद इन तमाम चीज़ों को लेकर कि जिस तरीके से अपिल कि ग्री मंतरी अमिश शाह ने अपिल कि देश के अलग अलग इस्सों में राज निताओं ने मंतरियों ने यहां तक कि अलग अलग संगटनों के तरफ से साथी साथ में कहीं न कहीं सरकार पुशासन पुलिस ने सखती भी दिखाई हाला कि उस सखती को लेकर के उस पर सवाल भी उठे लेकिन मौजुदा वक्त में जो इस्तिती है उत्रपरदेश में वो इस्तिती काफी कंट्रूल्ड है कुलदीब क्योंकि जब हर तरफ सखती हो ज तो जब्बार खान ये समझा जा सकता है कि दरहसल पेछले हफ़ते में जतनी अपीले की गई है और लगातार ये बात सामने आ रही थी कि एक समुदाय जो है वो चाहता है कि परधान मंत्री के जुबान से भी कुछ सामने आया और राम लिला मैदान से परधान मंत्री की जो ही जो सकती प्रशासर ने दिखाई उपद्रवियों पर निशाना साथा उसका असर आज देखने को मिला आज का बेहत संजीदा दिन मुकमल हो गया बिना किसी हिंसा के चलिए तो फिलहाल इन खबरों में इतना ही आप बने रही आर नाइन टीवी के साथ सर्फ खबरों क